Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ sima और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और आज मैं बात करूँगी ये जो आप देख रहे हो ये वाइन, ये tangle heart की वाइन है और एक बहुत ही खूबसूरत आ, आ, ये पौधा लगता है मुझे, खूबसूरत वाइन लगती है मुझे। बहुत अच्छे तरीके से ये चल जाती है अगर थोड़ी सी केयर आप इसकी करो तो, और छोटे से छोटे कटिंग्स भी इसकी लग जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बहुत जल्दी पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, ये जो tangle heart की जो प्लांट है ये बहुत छोटी सी छोटी कटिंग भी अगर आप लगाओ तो आपकी प्लांट अच्छी तरीके से चल जाती है और छोटे से छोटे जगह पे भी ये चल जाती है। मैंने इसको हैंगिंग करके रखा है, ऊपर देखो हैंग करा हुआ है, तो हैंगिंग में तो ये बहुत ही खूबसूरत लगती है, ऐसे लटकती है जब एकदम। अगर आप अपनी वॉल कवर के लिए लगाओ, ऊपर लगा दो तो नीचे ये पूरी लटक के ऐसे आपकी वॉल को भी एकदम कवर कर देगी पर्दे की तरह। तो ये एक बहुत ही अच्छी वाइन मुझे लगती है। तो फ्रेंड्स, इसको लगाना बहुत ही इजी है। इसको आप इजीली कटिंग से, छोटी सी छोटी छोटी सी कटिंग भी आप अगर लगा दो तो अच्छी तरीके से चल जाती है। तो इसको जो है, अब अगर आप बहुत ज़्यादा धूप में रखती हो तो आपकी प्लांट अच्छी नहीं चलेगी, क्योंकि ये जो प्लांट है इसको आप एकदम ब्राइट सनलाइट पे रखो, लेकिन इनडायरेक्ट, ठीक है, जहाँ बहुत एकदम ब्राइट सनलाइट पड़ती हो लेकिन डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ती हो। अगर आप इसको उस जगह पे रखो तो आपकी प्लांट बहुत अच्छी तरीके से चलती है। और आप इसके देखो, मैंने छोटी सी कटिंग लगाई थी और कितनी अच्छी तरीके से ये चल रही है। तो इससे मैंने और भी बहुत ज़्यादा कटिंग मैंने और भी जगह जगह पे लगा रखी है, आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स। तो इसको लगाने का वही तरीका है। ये एक सकुलेंट टाइप की प्लांट है, तो इसकी जो लीव्स है उस पर ही पानी से भरा हुआ है। तो जब आप इसकी सॉइल रेडी करोगे तो आप इसकी सॉइल पे ऐसे सॉइल रेडी करना कि इस पर पानी ना जमने पाए। अगर आप इसके लिए आप वैसे ही नॉर्मल सॉइल ही मैं जैसे कि gardening सॉइल लेती हूँ forty percent, forty percent vermi compost या थोड़ी सी गोबर खाद या फिर बालू मिट्टी मिला के मैं इसको, मैंने इसको लगा दिया है। और नीचे से मैंने देखो होल किया हुआ है, ठीक है, ताकि इसकी इस प्लांट के नीचे अगर पानी जम जाए तो आपकी प्लांट ख़राब हो सकती है। इसलिए हमेशा ही कोशिश करना जो भी छोटे से छोटे बॉटल्स में भी आप इसको लगा सकते हो, लेकिन इस बात का ध्यान रखना कि आपकी प्लांट की जो पॉट है उसके नीचे से होल हो, आपकी जो आप जब भी पानी दोगे वो अच्छी तरीके से ड्रेन आउट हो जाए तो आपकी प्लांट अच्छी चलेगी। क्योंकि ये सकुलेंट वैरायटी की प्लांट है तो इसके इस पर अगर बहुत ज़्यादा पानी हो जाए तो आपकी प्लांट मर जाएगी। तो इसीलिए पानी का ध्यान रखना। और सॉइल तो मैंने बता दिया और सनलाइट भी बता दिया कि आप इसको डायरेक्ट सनलाइट जहाँ पड़ती हो वहाँ ना रखो। वैसे तो डायरेक्ट सनलाइट पे वो नहीं मरती, लेकिन प्लांट अच्छी नहीं, दिखने में अच्छी नहीं लगती, सूखी सूखी सी लगती है और इसकी जो लीव्स की जो चमक है वो नहीं रहती। तो आप इसको जहाँ शेडी, थोड़ी सी शेडी हो वहाँ आप इसको रखो। और मॉर्निंग की धूप, अगर अभी तो विंटर है तो मॉर्निंग की धूप इस पर लग पड़ी तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मॉर्निंग की धूप इससे पड़ सकती है तो आपकी प्लांट अच्छी चलेगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसको आप इस तरीके से आ, इसको लगा सकती हो। और फ्रेंड्स पानी तो आप हमेशा ही इसको ध्यान से देना, अगर पानी बहुत ज़्यादा हो जाए तो इसकी जो जड़ें हैं वो गल जाती है। इसकी जो जड़ें हैं फ्रेंड्स शैलो होती है, बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाती, तो छोटे से छोटे पॉट पे भी आपकी प्लांट्स अच्छी तरीके से लग जाती है। अगर आप इस प्लांट को एक बार लाओ, छोटी सी कटिंग भी कहीं से लाओ या फिर आप कोई भी नर्सरी में ये अवेलेबल है लेके आओ, तो एक प्लांट से आप ढेरों ऐसे बहुत सारे लगा सकते हो। और फिर फ्रेंड्स ये आ, अब आप नीचे भी लगा सकते हो, अगर ग्राउंड पे लगाते हो तो ये ये भी आपके ग्राउंड को कवर करने के लिए भी ये प्लांट आप अपनी गार्डन में ऐड कर सकते हो। बहुत ही अच्छी, देखो बहुत अच्छी वाइन है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक छोटी सी कटिंग लेनी है अगर आप इसको लगाते हो तो। ऐसे यहाँ से छोटी सी एक कटिंग देखो, छोटी सी कटिंग लेके अगर आप इसको लगा दो तो आपकी प्लांट अच्छी तरीके से चल जाएगी और अच्छी तरीके से चलेगी भी। तो चलो फ्रेंड्स मैं इसको लगाती हूँ और आपको दिखाती हूँ, मैंने बहुत सारी कटिंग इससे ग्रो कर, कर रखी है।
तो फ्रेंड्स देखो मैंने यहाँ एक, एक ये जो गुलदाउदी है इसके साइड से मैंने एक छोटी सी कटिंग मैंने लगा दी थी और ये कितनी अच्छी तरीके से ये अभी चल रही है, ठीक है। तो इसको आप क्या कर सकते हो, अगर बड़ा पॉट हो तो आप इसको पॉट की साइड से भी लगा सकते हो, क्योंकि पॉट की जो साइड है वो कवर करने के लिए तो इसको आप लगा सकते हो और बहुत ही ईजी है। और फ्रेंड्स इसको आप ध्यान से देखो, ये जो ये सेकुलेंट की है, सेकुलेंट वैरायटी की है, तो इसकी जो लीव्स है पानी से भरा हुआ है। तो प्लीज़ आप जब भी वाटरिंग करोगे, अभी तो ठंड भी है, तो जब भी आप वाटरिंग करोगे तो इसकी वाटरिंग ध्यान से करना, ठीक है। बहुत ज़्यादा पानी हो गई तो ये गल जाएंगे। और ये देखो एक छोटी सी कटिंग भी अगर लगा दूँ, मैं एक छोटी सी कटिंग से मैंने लाई हूँ, तो नीचे से कुछ भी नहीं करना है आपको, सिर्फ ऐसे थोड़ी सी ऐसे होल करके आप इसको सिर्फ लगा दो, अच्छी तरीके से चल जाएगी, इस पर रूटिंग हो जाएगी और अच्छी तरीके से लग भी जाएगी। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई। अगर पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करना और प्लीज़ अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और ग्रीन बनाइए अपने चारों तरफ, गार्डन बनाइए। इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। Thank you.